असलाम लेकुम फ्रेंट्स इस साद एंड वी आर बाक विद अन अमेजिंग वीडियो अपनी आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही यूसफुल और इंट्रेस्टिंग टॉपिक शेयर करेंगे तो चलें स्टार्ड करते हैं अपना आज का टॉपिक अचा अब हम ने बहुत इंबोडेंट एरिया देखते हैं वो है नौन प्रिंटिंग करेक्टर्स का नौन प्रिंटिंग करेक्टर्स बिसिकली क्या होते हैं के वार इक्जаздम आपने डॉक्पिंट लिखा bigger रिंटन विक साथ डिन हाने अगर मैं एंटर अब of एक साहता है तो अगर मैं enter दबा के दिखें कि सेखेंड लाइन पर आना चाहता हूं नॉरॉ साथ चाहए है ना enter enter करते रहे अब यह second page start हो गया अब हो सकता है आपने सिर्फ enter ना प्रेस किया आपने बीच में tabs भी प्रेस कर दियों आप से space bars भी प्रेस कर दियों तो यह सारे वो characters हैं जो के नजर नहीं आ रहे होते हैं अब अगर आपने यह सारे खतम करने हैं ताके यह सिर्फ single page पर प्रेंट करें एक्स्ट्रा जो spaces हैं tabs हैं यह सारे रिमूव हो जाएं तो यह दिखेंगे कैसे कि क्या चीज़ इंसर्ट हुई भी बीच में उसके लिए आप home tab पे जाएंगे home tab पे आपने जाके यह है show or hide non printing characters इ यह ultra P जैसा sign है आप इसको click करेंगे तो जहां जहां enter press हुआ है उसका sign ऐसे P में होगा जहां tab प्रेस किया हुआ है उसका right arrow की में होगा जहां पर आपने spaces दी वी हैं वहां पर आपका dot होगा तो अगर two dots हैं तो इसका मतलब है आपने double spacing दी वी है तो इस तरीके से अब करना है कभी भी कोई confusion आ रही है आप extra spaces remove करना चाहरें तो आपने क्या करना है यह non-printing characters को on करना है और इसको सब को select करके delete करते है यह अपने हिसाब से adjust करते है non-printing characters का मतलब ही क्या है कि यह आप अगर ऐसे show भी करें और मैं print उसका ले लूँ तो यह characters जो है वो print में show नहीं होते हैं लेकिन यह मौझूद होते हैं document में तो जो के आपके लिए कोई problem अगर create कर रहे हो तो आप उसको adjust कर सकते हैं तो एक तो हो गए यह non-printing characters के जैसे चीज़ अब अगर हमने line spacing adjust करनी है अब आप देखें normally जब हमने टू लिक टू फरहान और from साथ लिखा अब इसमें एक particular gap है यह by default line spacing होती है जो कि आप कम जादा कर सकते हैं उसका तरीका क्या होता है कि आपने पूरे कुछ लेक किया line spacing की option में आप जाए line spacing अगर आप 1 कर देंगे 1.5 कर देंगे इस size increase होता जाएगा जो default spacing है वो 0.75 या ऐसा कुछ होती है अगर आप remove space after paragraph करेंगे तो हर enter के बाद जो वो extra space देता है वो यह remove कर देगा ठीक है तो इस तरीके से आप यह कर सकते हैं इसी तरीके से for example मैं इस area को मैंने select करके remove space after paragraph कर दिया तो इस तरीके से जो है आप line spacing adjust कर सकते हैं ताके आपका format और जादा professional looking बान जाए तो friends उमीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी वीडियो में comment करके लाजमी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और अगर आप future में किसी specific topic से related वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी comment section में ज़रूर बताएं क्योंकि अपने इस channel पे हम बहुत ही amazing techniques share करते हैं तमाम software से related जिसमें telly, advanced excel, quickbooks, sap business one और बहुत से ऐसे advanced softwares हैं जो daily आते रहते हैं उससे related हम तमाम tips and techniques इधर share करते हैं So this can really improve your efficiency at work. Thank you so much and Allah Hafiz